हेलो फ्रेंड्स, एक्वेशन लाड़्ड में आपका स्वागत है, आज हम लग पढ़ेंगे QUALITIC EQ, ठीक है, और उसको हम EQS & In Equation में बोलते हैं QUALITIC EQS & In Equation में बोलते हैं, यह जो है न, बैंक में, 5 नंबर का पुछते जाता है और यह पांच नंबर आपको रहेगा ही रहेगा ठीक है ना यह equation and equation हर exam banks exam में चाहिए वो bank IBS color को IBS PO हो SBI PO SBI color को तो यह सारे quadratic इसमें रहते हैं five number के आना ही आना है ठीक है तो आज हम इसके बार में पढ़ेंगे इसमें क्या होता है कि हमारे एक equation दिया रहता है और हमको उसमें xy के बीच में comparison करना करता है कि x less than y होता है या x less than equal to y होता है या x is equal to y होता है या x greater than equal to y होता है या x greater than y होता है तो हम लोग equation को solve करके इसमें xy के बीच comparison करते हैं ठीक है, तो हम लोग आज एक question लेंगे, equation लेंगे, ठीक है, और solve करेंगे, ठीक है? तो हमारा ये equation है, पहला equation है, 4x square minus 8x plus 3 is equal to 0, तो इसको हम पहले solve करते हैं, ठीक है, तो 4x square minus 8x plus 3 is equal to 0, तो आप लोग ये equations and equations आप लोग ने पहले भी पढ़ चुका होगा, बट मैं आपको बता रहा हूँ, अगर नहीं जानते हो, तो चलो ठीक कोई बात नहीं सीख लोगे आप लोग, ठीक है, और मैं अच्छी तरह से बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखेंगे आप लोग, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको equation को solve करने के लिए, हमारा जो first ये है, 4x square and last, इस दोनों को हम लोग multiply करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, multiply करते हैं, तो 4x, 4x square into 3 करेंगे, 4x square into 3 करेंगे, तो क्या होगा, 4, 3 is a 12, 12 और ये x square आ जाता है, तो ह हम लोग इसी पर क्या करना है, 4x square plus 3 को multiply किये, तो 12x square है, तो ये जो हमारा बीच में equation दिया, ना, number जो दिया हुआ है, ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे divide करेंगे, कि plus करो या minus करो, तो ये 8 आना चाहिए, और इसको multiply करो तो उस digit को तो हमारा 12 act, इसको है, ठीक है, तो हम और 2, 8, 4 और 2 क्या होता है, 6 होता है, तो 6 नहीं आ रहा है, बट, 4 to the 8 भी होता है, तो ये गलत है, तो हमको 12 लाना है, ठीक है, 12 लाना तो क्या होगा, 6 plus 2 क्या होता है, 8 होता है, और 6 into 2 क्या होता है, 12 होता है, तो यानि हम लोग इस पर क्या कर रहे है, इसको plus कर रहे है, 8 ह हो रहा है और इसको क्रेंट करें तो 22 हो रहा है और मैनिस उन्टन मैनिस प्लस करते हैं बडस ममुठर करता है मैन तो इस प्लस ठी लिग दो थीकर है तो फोर्टेश उस्क्वर और सको हम एक ट्रोर कर लेगे और इसको 3 को 1 कर ले सकता है कुल एकस अपर ऑद्वैक्स ऌाइक्स आध्ल के आग्र च skin फ помог यap innovation माइनस तो 2x इंटू 3 करेगे तो क्या होगर 2 3 जा 6x हो जाएगा यह हो गया फिर हम यह माइनस सिम्बॉल उतारते हैं फिर इसमें हमारा कॉमन क्या ले सकते हैं तो यहां पर हम लोग क्या common ले सकते हैं इसमें हम लोग one common ले सकते हैं one common ले सकते हैं तो one into two x अब minus into plus क्या होगा minus into plus minus होगा फिर one into three हो जाएगा तो आप यह देख रहे हो कि यह जो factor और यह जो है यह दोनों क्या हमारा same आना चाहिए ठीक है common आना चाहिए अब हम लोग इसमें select करते हैं two x minus three इस दोनों में से एक ले लेते हैं और यहां क्या है two x minus one और इसको भी एक अलगी कर लेते हैं ठीक है तो इसमें से हमारा x का value निकल जाएगा तो two x minus three इसको हम लो करो two x minus two x three is equal to zero लो तो two x यह minus three इदर आएगा तो क्या हो जाएगा plus three यह आप लोग पढ़ा होगा six eight में पढ़ा होगा कि मैनस अगर equal to में इस सेट है हमको उधर करना right शाट तो प्लस होता है या प्लस उधर रहे तो मैनस मतलब यह सिंबॉल आप लोग पढ़ा होगा अगर नहीं पढ़ा हो तो यह मैं बता दूँगा ठीक है इंटू में तो यह चाहिए क्या होगा डिवाइड में तो हमारा दो वैल्यू आया एक का थरी वाइन टू एक क्या आया एक क्या वैलू 1 बाय 2 तो उसी तरह हम लोग के इसका एक्वेशन निकाल लिए उसी तरह हम लोग तो y का value निकालेंगे, ठीक है न, तो y का निकालेंगे किया है, 2y square minus 7y plus 6 is equal to 0, तो हमने क्या बताया था दोस्तों आपको, कि first and last, इस दोनों को multiply करते हैं, क्या करते हैं, first and last, यानि first and last number को हम लोग मल्टिप्लाइ करते हैं, 2y square, first में है, और last में क्या है, 6 है, तो 6, 2s है क्या हो गया, 6, 2s है, 12 हो गया, ठीक है, 12, और यह क्या हो गया, y square, फिर इस में 12 y square है, तो इसको, इस number को, यह जो हमारा equation यह दिया हुआ है, तो इसको ऐसे divide करेंगे, minus, यानि plus करने पर 7 आना चाहिए, और multiply करने पर 12 आना चाहिए, तो कैसे होगा, minus 4 और minus 3, तो इसको add करो, minus minus plus होता है, मैंने बताया था, but symbol क्या रहेगा हमारा, minus लिए रहेगा, तो यह 7 हो जाएगा न, फिर इसको करो, minus 4 into minus 3, आप आपको पता है, multiply में अगर minus minus रहता तो क्या करते है, plus हो जाता है, plus और 4 3 जा, 12 हो गया, तो 12 आगिया, तो यह क्या रहेगा, 4 y क्या करेंगे, 4 y और minus 3 y, 7 y, 4 y into यह तो हो जाएगा, और square कैसे आया, आप लोगों पता है, y into y क्या होता है, y square होता है, ओके, आप हम लोगों इसमें करेंगे, 2 y square minus 4 y और minus 3 y, 7 y हो गया, और यह 6 plus, हम लोगों ऐसे लेना है, क्योंकि हम लोगों को y का value निकालना है, इसलिए हम लोगों इस फैक्टर को इस तरूप में करते हैं, ठीक है, तो 2 y में common क्या सकता है, 2 y common ले सकते हैं, क्योंकि 2 है और यहां 2 है, तो 2 under 2, 2 2 जा 4, और एक y ले लिए तो y, 2 y into y क्या होगे, 2 y square हो गया, फिर 2 2 जा 4, 2 2 जा 4 और y तो पहले से हैं, यह तो इसलिए y minus 2 होगा, तो उसी तर इसमें क्या ले सकते हैं, हम लोग common, मैंने क्या बदायत हैं, यह वाला में, और दूसरी रूप में, दोनों same आना चाहिए, तो इसमें, हम लोग 3 ले सकते हैं, 3 और यह y हो गया, 3 2 जा 6, यह minus कैसे आया, minus into plus minus, equal to 0, अब हमारे यह और यह same आ रहा है, ठीक है, तो क्या करेंगे, y minus 2 और 2y minus 3, equal to 0, तो उसी तर इसमें भी निकाल लेंगे, हम लोग, y का value क्या आएगा, y minus 2 is equal to 0 मानो, तो y is equal to 2 आ रहा है, ओके, फिर दूसरा y का value क्या आ रहा है, 2y is equal to 2y, sorry, 2y minus 3 is equal to 0, ओके, 2y minus इदर चले गिया, plus y into में था, तो यह divide होगा, देखो, यह सब आप लोग को जाना होगा कि minus, इदर होता है, तो plus आता है, इदर plus होता है, तो इदर minus होता है, अगर divide में दिया है, तो वो multiply होगा, अगर अगर multiply है, तो वो divide होगा, यह तो आप लोग पहले पढ़ चुका, अगर नहीं जानते हो, तो यह आप लोग देख लो, ठीक है, क्या होता है, minus है, is equal to, इदर आगा, plus होगा, plus है, तो इदर आगे, वो minus में change होगा, अगर divide होगा, अगर divide होगा, क्या किया, x का value निकाल लिया, और y का value निकाल लिया, तो इस तरह से हम लोग x, y में comparison करेंगे, कौन बरा है, कौन बराबर है, कौन बराबर है, कौन चोटा बराबर है, ठीक है, वैसे करना है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, x का value एक को लेना है, और दोनो y का value से comparison करेंगे, तो x का value क्या रहा है, 3y2, ओके, और y में क्या रहा है, y से पहले हम लोग 2 में comparison करेंगे, इस दोन में बरा कॉन है नहीं पता चल रहा है इसमें क्या है आपका यह 2 है whole number है यह 3 by 2 है तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे divide कर लेंगे ठीक है ना सबसे आसाम तरीका तो यह क्या हो जाएगा करो तो 1.5 में होगा ओके आपको calculation करना होगा तो 1.5 और 1 यह 2 में कौन बरा लग रहा आपको तू बरा लग रहा है अभी वाई क्या है एक से अभी बरा है फिलाल फिर दूसरा देखते है 3 by 2 फिर इससे comparison कर लिया हम लोग ने फिर इसको अब इसी से करना है 3 by 2 और 3 by 2 दोनों क्या है बरावर है तो क्या हो गया एक बार y क्या होगा बरा होगा और एक बरावर होगा x less than is equal to y तो इसमें यह value निकला अब दूसरे x के हम लोग comparison करेंगे 1 by 2 को फिर इस दोनों में comparison करना है एक वार हम लोग इससे किया था ठीक है अब इससे करना है तो 1 by 2 और 2 में ठीक है तो इसमें अब फिर उसे जड़ा 1.5 आजाएगा ना आए नहीं आएगा टू को करो क्या होगा जिरो पॉइंट 5 होगा ना 0.5 तू वन में नहीं हो रहा है तू क्या करेंगे पॉइंट देंगे तो यह 0 आएगा तो 25 यह टैल हो जाएगा तो 0.5 0.5 और 2 में कौन बढ़ा है में two बढ़ा है तो two क्या है two by one by two और three by two में कौन बढ़ा है अबٍ इसमें देखने उस इसमें हम गभी divide कर सकते हैं यहाँ चानए हम लोग चोटे में पर हम लोग पढ़ पहले कला से। जुका होगा की जब डिनोमिनिटर सेम होता है तो उपर अगर जो छोटा वो छोटा वांते हैं लोग जो बनते नहीं मतलय करना हूं और रहे हुआ है इसमें थ्री वरा तो आप लोग्हाज दोनों और डिख देखा कि इसमें वाय बार था है ठीक है